जय श्री कृष्णा। Everyday Gita में Samvit Sadhak Ashok Vyas की तरफ से आपका स्वागत है। माम प्रेरय माम पूरय माम तारय योगेश्वर, जय गीतामृत वर्षक करुणामय घन सुंदर। जय गीतामृत वर्षक करुणामय घन सुंदर। नमस्कार, आपका स्वागत है। और आपका स्वागत करते हुए मुझे ऐसा लग रहा है इस Everyday Gita के माध्यम से हम जैसे कोई अपनी पुरानी बड़ी ही भव्य और दिव्य इमारत में प्रवेश कर रहे हो, जिसमें कि अनंत कक्ष हैं, अनंत दर्पण है, और जहां हमें देखते देखते अपने अनंत होने का बोध भी होने की संभावना प्रबल हो जाती है। प्रबल हो जाती है मैंने इसलिए कहा क्योंकि हो ही जाएगी ये आवश्यक नहीं है। नहीं क्यों है? क्योंकि Freedom is not Free, मुफ्त में न मिले मुक्ति। इस बात को लेते हुए आइए प्रारंभ करते हैं आज पहले अध्याय के बयालीसवें श्लोक के पारायण से। संदर्भ, Arjuna अपनी स्थिति बता रहे हैं Shri Krishna को, क्यों उन्हें युद्ध करना उचित नहीं जान पड़ता। संकरो नरकायेव कुलघ्नानां कुलस्य च पतन्ति पितरो येषां लुप्त पिंडो दक क्रियाः। इसका सीधा अर्थ तो यूं गीता प्रेस वाली श्रीमद् भगवद गीता की प्रति में दिया है, वर्ण संकर कुल घातियों को और कुल को नरक में ले जाने के लिए ही होता है। लुप्त हुई पिंड और जल की क्रिया वाले अर्थात श्राद्ध और तर्पण से वंचित इनके पितर लोग भी अधोगति को प्राप्त होते हैं। अब इसमें कई ऐसे शब्द आए जो हम जिस तरह की जीवन शैली को अपना चुके हैं, हमारे कई बच्चों को श्राद्ध का तर्पण का ठीक से पता नहीं है, बल्कि हम में से भी कई लोगों ने किया है पर हमने उसके अर्थ को जानने की तरफ अपने दिमाग को लगाने का कष्ट नहीं किया है। और पितर लोग क्या होते हैं, उनकी अधोगति क्या होती है, ये सारी बातें किसी और श्रृंखला के लिए छोड़ते हुए तिरालीसवें श्लोक की तरफ बढ़ते हैं। पहले अध्याय का, दोषैरेते कुलघ्नानाम वर्ण संकर कारके उत्साद्यन्ते जाति धर्माः कुल धर्माश्च शाश्वताः।
इन वर्ण संकर कारक दोषों से कुल घातियों के सनातन कुल धर्म और जाति धर्म नष्ट हो जाते हैं। जीवन की शैली के साथ में जो एक शुद्धि की पालना करने का संकेत बार-बार हमारे ऋषि, हमारे ग्रंथ हमें देते हैं, उसका संकेत इन दोनों श्लोकों में आधार बन रहा है Arjuna का ये कहने के लिए कि युद्ध करना ठीक नहीं है और उनके हाथ से गांडीव तो पहले ही फिसल गया है। अब बात ये जो निकल कर आई है कि मुक्ति सबके लिए है, पर क्या सचमुच सबके लिए है? और यदि वो मुफ्त में मिलती हो तो फिर उसकी महिमा क्या? मैं फिर एक बार ये दोहराऊं कि जो जो शब्द हैं श्रीमद् भगवद गीता से हैं या संकेत उनके, प्रेरणा उनकी सीधे सीधे गुरु चरणों से है, तो उन्हीं की बात को लेकर आप तक आने का ये जो आनंद है, इसके साथ साथ उस रस में भीगने का एक अवसर अपने आप को देकर धन्य होने वाली बात है। तो माम प्रेरय माम पूरय माम तारय योगेश्वर, जय गीतामृत वर्षक करुणामय घन सुंदर। तो सुंदर तो वो है ही हैं, करुणामय हैं, और कैसे हैं जो मुझे पूर्णता प्रदान करने वाले हैं, मुझे प्रेरणा देने वाले हैं और मुझे तारने वाले हैं, मेरा उद्धार करने वाले हैं। तो उद्धार करने का अर्थ क्या है? हम जो जो देह रूप में हैं वो एक <laughs> दिन इस देह को छोड़कर चले जाने वाले हैं। ये बात भी श्रीमद् भगवद गीता में कहीं आई है, जातस्य ही ध्रुवो मृत्युर् ध्रुवम जन्म मृतस्य च, यानी जिसका भी जन्म हुआ है उसकी मृत्यु अवश्यम भावी है। पर इसको सुनकर डर नहीं जाना है, इसको सुनकर क्या सीखना है, हमारा लक्ष्य क्या होना चाहिए। मृत्यु तो हमारा लक्ष्य हो नहीं सकता। यदि ये इस प्रकार का चक्र होता जिसका कोई अर्थ ना होता तो फिर हम सृष्टा को कम आंक रहे हैं, हम अपने आप को बहुत अधिक बुद्धिमान मानते हैं, पर जिसने ऐसी कोशिकाएं हमारे शरीर में बनाई हैं और इतनी अपने आप एक वंश से दूसरे वंश तक जाने की व्यवस्था हजारों वर्षों से चली आ रही है, तो वो सारा संदर्भ लेते हुए भी पेड़ों को देखें, चांद को देखें, सूरज को देखें, आप अपने आप को देखें तो सृष्टा ने जो सृष्टि बनाई है वो विलक्षण है। वो इसलिए तो नहीं हो सकती कि वो हमको थकाए, उबाए, खिजाए और फिर एक दिन कहे कि चलो आ जाओ, ये मृत्यु है। तो मुक्ति की जो बात है वो लांघने की बात है, वो सीमाओं का अतिक्रमण करने की बात है। पर अगर सीमाओं का अतिक्रमण कोई गोद में बिठा के करा दे सीधे सीधे हमारे किसी पुरुषार्थ की अपेक्षा किए बिना, तो हमें उसका संतोष नहीं मिल पाएगा। और पूर्णता हमारा लक्ष्य है। इस बात को समझने का प्रयत्न आगे भी हम करते रहेंगे, पर एक कहानी की तरफ बढ़ते हैं। और स्वामी श्री ईश्वरानंद गिरी जी महाराज ने गीता पर प्रवचन में इसका उल्लेख किया था। एक बाबा जी थे, वो बाबा जी ने देखा कि ये समाज में जो कुछ हो रहा है उसकी तरफ इतना ध्यान जाता है, साधना में मन कम लगता है। एक वैराग्य उनके मन में था, वो कहीं पहाड़ी पर गुफा में जाकर रहने लगे। अब कोई महात्मा जी हो, गुफा में रहते हो, तो उनके बारे में लोग बात करने लगे। और एक मनुष्य जिसकी पत्नी को भूत लग गया था, अब भूत प्रेत कैसे लगते हैं उस तरफ नहीं जाते हुए, पर यह मान लें कि उसका आचरण ऐसा था कि कुछ बातें वो विवशता पूर्ण ढंग से कर रही है। और तो भूत को हटाने के लिए क्या किया जाए, बहुत उपाय किए गए और किसी ने सुझाया तो वो उन बाबा जी के पास लेकर चला गया। बाबा जी ने कहा भाई मुझे कुछ आता नहीं, मैं तो अपनी साधना करता हूं। पर उसने बहुत आग्रह किया तो बाबा जी के पास भभूति थी, जो भस्मी थी, वो उन्होंने उस महिला को, इस मनुष्य की पत्नी को लगा दी। और हाँ, सचमुच भूत भाग गए। अब इस तरह से उनके पास और भी लोग आने लग गए, तो भूतों को भगाने वाले बाबा जी प्रसिद्ध हो गए। फिर एक बार शाम के समय वो गुफा में अकेले बैठे थे, तो उन्होंने देखा कि वहां कुछ आकृतियां हैं। फिर उन्हें समझ में आया कि ये जो भूत भागने की बात होती है वो भागे नहीं, वो तो यही है। तो उन्होंने उनसे बातचीत करना शुरू किया। घबराए नहीं बाबा जी, उन्होंने कहा कि अच्छा तुम लोग यहीं हो तो मेरे साथ सत्संग करने में बैठ सकते हो। अब वो बिल्कुल सहज भाव से बात कर रहे हैं भूतों से। तो उन्होंने कहा अच्छा एक बात बताओ कि मेरे कहने से तुम भाग क्यों जाते हो, ऐसी मुझ में क्या खास बात है, मैं तो बिल्कुल सामान्य हूं। तो उन भूतों के जो मुखिया थे, समझ लीजिए उस समूह में जो भूत थे, उन्होंने कहा कि देखिए ऐसा है कि जो निष्कपट होता है, जो निष्काम होता है, जो निश्चल होता है, हम उसका सामना नहीं कर सकते। तो दरअसल महात्मा जी का जो कहना था उस बात का असर उन पर यूं पड़ रहा था क्योंकि वो सीधे थे। अब ये सीधेपन की बात श्रीमद् भगवद गीता में वहां से आ जाती है कि Arjuna के मन में छल नहीं है, कपट नहीं है, निष्कपट है, और निश्चलता के भाव से, समर्पण के भाव से जो जिज्ञासाएं उसने व्यक्त की उसका प्रसाद न केवल उसको मिला है बल्कि हमको भी मिला है। तो एक बार फिर से ये स्मरण करते हुए, माम प्रेरय माम पूरय माम तारय योगेश्वर, जय गीतामृत वर्षक करुणामय घन सुंदर। और प्रार्थना की तरह ये बातें दोहराई जाती हैं कि लाइक करें और शेयर करें, और जो जो आपको लगे कि इस तरह के ऑनलाइन सत्संग की श्रृंखला जो अनौपचारिक रूप से चल रही है उसका लाभ ले सकते हैं तो उन्हें भी इसके बारे में अवश्य जानकारी दें। फेसबुक पर भी जो पेज है वो HerambaStudio Heramba studio है, और यूट्यूब पर भी जो चैनल है वो भी HerambaStudio है। तो बात को विराम देने का समय इतनी जल्दी आ जाता है, तो विदा ली जाए। जय श्री कृष्णा, प्रसन्न रहें।
जय श्री कृष्णा। Everyday Gita में Samvit Sadhak Ashok Vyas की तरफ से आपका स्वागत है। माम प्रेरय माम पूरय माम तारय योगेश्वर, जय गीतामृत वर्षक करुणामय घन सुंदर।